प्रधानमंत्री आवास योजना की लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, यह देखने के लिए आपको अपने सर्च बार में जाना है और आपको टाइप करना है I A Y dot N I C dot in. यह लिखने के बाद आपको सिंपली सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यह साइट ओपन हो जाती है। इसके कुछ समय के बाद आपकी होम स्क्रीन पर एक एडवर्टाइजमेंट शो होगा, जिसे कि आपको डिसेबल करना होगा। जैसा कि यह एडवर्टाइजमेंट अभी आ गया है, इसे मैं सिंपली डिसेबल कर देता हूँ। जैसा कि मैंने एडवर्टाइजमेंट को हटा दिया है। इसके बाद मेन मेन्यू के साइड में तीन लाइनें देखने को मिल रही है। सिंपली आपको वहाँ टच करना है। जैसा ही मैंने इस पर टच किया, यहाँ एक नया मेन्यू देखने को मिल रहा है। इसके बाद आपको सेकेंड नंबर पर एक आवास सॉफ्ट करके ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो कई और मेन्यू देखने को मिलते हैं। इसके बाद आपको रिपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपकी स्क्रीन पर एम आई सी रिपोर्ट करके ऑप्शन खुल जाएगा। इसके बाद नीचे लिखा हुआ है ऑल स्टेट्स, उस पर आपको क्लिक करना है। सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ और अपना स्टेट चूज़ करता हूँ। जैसा कि मेरा स्टेट मध्य प्रदेश है, आपका कोई भी हो सकता है। मेरा मध्य प्रदेश है तो मैं मध्य प्रदेश पर क्लिक करता हूँ। इसे क्लिक करने के बाद यह कुछ समय लोडिंग लेगा। इसके कुछ समय के बाद आपके आप मोबाइल में यह कोई दूसरा सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। इसके बाद आपको अपनी सिटी चूज़ कर लेनी है। जैसा कि मेरा तो खंडवा है तो मैं अपना खंडवा चूज़ करता हूँ और आप अपना कोई भी चूज़ कर सकते हैं। जैसा कि मैंने खंडवा पर क्लिक कर दिया, यह कुछ समय और लोडिंग लेगा। लेने के कुछ समय बाद ऐसा पेज और ओपन होगा। इसके बाद आपको और सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके उसे देखना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, आपके ब्लॉक कौन सा है, आपको अपना ब्लॉक चूज़ कर लेना है। मेरा खंडवा है, आपका कोई भी हो सकता है। मैंने खंडवा के ऑप्शन पर क्लिक किया है। अभी कुछ समय लोडिंग लेता है। कुछ समय लोडिंग लेने के बाद आपके इसमें यह पेज ओपन होगा। इसके बाद आपको सिलेक्ट के ऑप्शन पर चूज़ करना है अपना गांव। मेरा गांव तो ढोरानी है, आपका कोई भी हो सकता है। तो मैं सिंपली ढोरानी के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। आप अपना गांव चूज़ करके उस पर क्लिक करें। जैसा ही मैंने उस पर क्लिक किया, यह वापस से लोडिंग लेने लग जाता है। इसके बाद आपको सिंपली ऊपर जाना है और यहाँ पर कैप्चर कोड डालना है सैंतीस और पचास। आपको बताना है यह कितने होते हैं, तो सिंपली मैं यहाँ पे 87 लिख रहा हूँ। जैसा ही इसे लिखने के बाद आपको सबमिट का ऑप्शन पर क्लिक करना है, जैसा कि मैंने कर दिया। यह कुछ समय लोडिंग लेने के बाद आपको डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पर क्लिक करना है, जैसा कि मैंने डाउनलोड पीडीएफ के ऑप्शन पर क्लिक कर दिया है। यह कुछ समय लोडिंग लेगा। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके का दिखेगा, जिसमें यह किस किस को लाभ मिला है प्रधानमंत्री आवास योजना का, इन सब के नाम इसमें शो होंगे। यदि आप इसमें देखना चाहते हैं कि अभी इन्हें कितना अमाउंट अभी तक आ गया है, तो सिंपली आपको इस रजिस्ट्रेशन नंबर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसा कि मैं मुकेश के रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करता हूँ और देखता हूँ इसके कितने पैसे अभी तक आए हैं। तो मैंने सिंपली इस पर क्लिक किया और यह कोई साइट ओपन हो जाती है। इसके बाद कुछ समय लगता है इसे ओपन होने में। जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर बेनिफिशरी की डिटेल्स दिख रही है। सिंपली आपको नीचे की ओर आ जाना है और यहाँ पर आपको कितने पैसे अभी तक मिले हैं यह देखने के लिए आपको नीचे की ओर आप देख पा रहे हैं, एक बार चालीस हज़ार रुपये और दूसरी बार चालीस हज़ार रुपये और तीसरी बार पच्चीस हज़ार रुपये और चौथी बार पंद्रह हज़ार रुपये की किस्त प्राप्त हुई है। और साथ ही इनकी तारीख भी लिखी हुई है कि यह अकाउंट में कब क्रेडिट क्रेडिट की गई है।